So guys, अभी SBI में अपना Saving Account घर बैटे खुलवाना चाहते हैं, तो इस वीडियो को टिल दा एंड देखते रहे हैं, क्योंकि इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं, SBI के तरफ से रिसेंटली Relaunch किये गए Insta Saving Account की, और डिटेल डेमो देखेंगी कैसे आप Step by Step इस प्रोसेस को complete करके कुछी मिनिटों में अपना Saving Account SBI में खुलवा सकते हैं, तो guys, चलिए अब शुरू करते हैं, but before that, please hit the subscribe button and press the bell icon for getting latest videos update. So guys, welcome back to GB Tech Street, so guys, सबसे पहले आपको जाना होगा Play Store, और Play Store पर जाने के बाद आपको यूनो SBI app को download कर लेना है, और guys, इस app का link आपको वीडियो के description में भी मिल जाएगा, और उसके बाद आपको जैसे ही आप इसको open करेंगे, कुछ permissions आपको देनी पढ़ेंगी, उसके बाद क कुछ ऐसा interface आपको नजर आएगा, आपको यहाँ पर new to LBI पर click कर लेना है, और यहाँ पर click करने के बाद आपको यहाँ पर आपको दो तरह के account नजर आएंगे, एक digital saving account और insta saving account, so guys, digital saving account वो है जिसके अंदर आपको एक बर bank में visit करना पड़ता है, अपना biometric verification करना पड़ता है, उसके बाद आपको अपना full account easily आप use कर पाएंगे, आपका account open हो जाएगा, और दूसरी तरफ है insta saving account, यह account आप online open कर सकते हैं, इसके अंदर आपको कोई भी bank visit नहीं करनी है, और आपको इसके अंदर कुछ limitations है, जो कि आपको यहाँ पर around 1 lakh का limit मिल रहा है आपको, just आप 1 digital saving account की तरह use कर पाएंगे, तो guys, चलिए अब हम कर लेते हैं, अपना insta saving account open, तो आपको यहाँ पर apply ना पर click कर देना है, तो उसके बाद दुबारा आपको यहाँ पर apply new पर click कर देना है, और apply new पर click करने के बाद यहाँ पर terms and condition को accept कर लेना है, और next कर देना है, और जैसे ही आप यहाँ पर next पर click करेंगे, कुछ ऐसा interface आपको नजर आएगा, यहाँ पर आपको अपना mobile number डालना पड़ेगा, जो कि आप अपने sbi account के साथ link करना चाते हैं, और sbi account के साथ link करना चाते हैं, उस account को आप यहाँ पर डाल देंगे, और उसके बाद यहाँ पर आपके register mobile number यहाँ पर numbers यूज करके अपना strong password create कर सकते हैं, और नीचे आपको यहाँ पर security questions नजर आ रहा होगा, इसको आप select कर सकते हैं, कोई भी security question आप choose कर सकते हैं, जो की काम आएगा अगर आप अपना password भूल जाते हैं तब, और उसके बाद आपको अपना security question select करने के बाद आपको यहाँ पर next कर देना है, जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं, आपको एक notification नजर आएगा, जिसके अंदर साफ साफ मेंशन है कि आपको 15 days के अंदर यह पूरा process complete करने हैं, अदर आपका data lost हो जाएगा, और guys उसके बाद जैसे ही आप यहाँ पर click करेंगे, तो उसके अबर यहाँ पर आपको टर्मस and condition को accept कर लेया है, और आपको next कर देना है, और उसके बाद यहाँ पर भी आपको again terms and condition को accept करना है, और next कर देना है, और जैसे कि यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ तो आप QR Code के ठूर्प स्कैन करके डाल सकते हैं, यहाँ फिर आप एक virtual ID के ठ जिरू ढाल सकते हैं और यहां फिर आप डिर्यक्ट अपना अधार नंबर अंटरब कर सकते हैं तो क्या हम लेते अपना अधार नंबर और जैसे कि आप plata लोग इहां पर देख सकते ऊसके बाद आपको यहांपे हुझत कर देना है और उसके बाद आपके personal details enter करनी है जैसे कि आपकी place of birth select करनी है उसके बाद यहाँ पर आपको अपनी country select करनी है और यहाँ पर citizenship select करनी है और उसके बाद यहाँ पर आपको nationality select करनी है तो guys यहाँ सब में आप इंडिया डाल देंगे जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं और इंडिया डालने के बाद आप उसको next करेंगे जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं फिर उसके बाद कुछ यहां पे आपको अपनी अधार details नज़र आएंगी जो कि आपके अधार से redirect यहां पर हो जाती है और उसके बाद यहां पर आपको अपना state चूज़ कर लेना और आपका टाउन बगारा select कर सकते हैं यहां पर उसके बाद जैसे ही आप यहां पर select अपनी personal detail select करेंगे तो उसके next करेंगे तो आपको यहां पर अपना pen card enter करने के लिए उचेगा तो आप यहां पर अपना pen card number enter कर सकते हैं और उसके बाद आप यहां पर pen card number enter करने के बाद next कर सकते हैं और next करने के बाद कुछ ऐसा इंटर्विस आपको नजर आएगा यहां पर आपको अपनी education qualification select कर लेंगे उसके बाद यहां पर आपको अपना marital status को भी select कर लेना है और यहां पर फिर आपको कुछ additional information अपनी देनी है और example अपने फाद का नेम और मदर का नेम सारी details यहां पर डाल देंगे और उसके बाद जैसे कि आप यहां पर डालने के बाद आप next करेंगे तो कुछ ऐसा intervention आपको नजर आएगा और जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं उसके बाद आपको यहां पर अपनी annual income पूछी जा रहे तो आप अपनी annual अधार card scan कर सकते हैं यहां फिर enter nominee details पर क्लिक कर सकते हैं और यहां पर उनका name वगएरा relationship date of birth वारी details आप डाल सकते हैं और उसके बाद यहां पर आप nomini का address वगएरा भी आप mention कर सकते हैं अगर आपका address same है तो आप इस box में click कर देंगे otherwise आप उनका detail address डाल सकते हैं तो उसके बाद जैसे ही आप यहां पर click करेंगे उसके बाद आपको next कर लेना है और उसके बाद यहां पर जैसे कि आप लोग देख सकते हैं आपको अपनी nearest branch को choose कर लेना है जहां पर एक बार visit करके अपना इंस्ता saving account को digital saving account में convert करेंगे तो जैसे कि आप लोग यहां पर देख सकते हैं आप by locality select कर सकते हैं और यहां पर choose कर सकते हैं यहां फिर आप डिरेक्ड यहां पर अपने branch का address डाल सकते हैं और उसको choose कर सकते हैं और उसके बाद जैसे ही आप यहां पर click करेंगे तो उसके बाद यहाँ पर enter कर सकते हैं और enter करने के बाद आपको फिर से next कर देना है और next करने के बाद यहाँ पर आपको अपनी debit card details नजर आ रही है तो अगर आपको change करने चाते हैं तो यहाँ से change कर सकते हैं otherwise आप next पर click कर सकते हैं और उसके बाद जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते ह गया है और उसके बाद आपको अपना cif number भी mention किया गया है branch code भी आपको mention दिख जाएगा यहाँ पर और other details भी आपको सब यहाँ पर easily मिल जाएंगी और उसके बाद guys आप सारी details आप यहाँ पर note कर सकते और इसका screenshot भी ले सकते हैं और guys उसके बाद जैसे कि आप लोग यहाँ पर देख सकते हैं नीचे आपको details में नज़र आ जाएंगी आपको important notes में नज़र आ जाएंगी जैसे कि आप लोग यहाँ देख सकते हैं और guys इसके बाद बात आती है internet banking की तो अगर आपको अपना username password activate करना पड़ेगा जो भी आपका register mobile number है उसके उपर आपको एक temporary user ID आ जाएगी आपके और उसको use करके आप SBI online SBI की website पर जा सकते हैं और वहाँ से आप अपना user ID और password create कर सकते हैं जिसके तुर आप you know app के under enter करने के बाद आप easily सभी facility use कर पाएंगे या फिर आप online website के थूब भी आप सभी SBI की internet banking की सभी facility easily use कर पाएंगे तो guys ये था हमारा instant saving account opening करने का process ओप ये वीडियो आपको पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको ये वीडियो पसंद आया तो